दोस्तों, कहा जाता है कि पति और पत्नी के रिश्ते को पवित्र रिश्ता माना जाता है, क्योंकि दोस्तों जब शादी होती है, शादी के समय जब फेरे फिरते हैं तो पति पत्नी आपस में सात जन्म तक साथ निभाने का वादा करते हैं। दोस्तों, आज की इस कहानी में एक पति ने अपने कंपाउंडर के साथ मिलकर अपनी ही पत्नी की हत्या कर दी। बस पत्नी का ये कसूर था कि पत्नी ने उनके अवैध संबंध का विरोध किया था। दोस्तों, वो अपनी पत्नी की हत्या कर देते हैं। हेलो नमस्कार साथियों, मैं केशव सैनी आपके सामने एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है बरेली की। दोस्तों, आज की इस कहानी को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक विनती करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है बरेली की। उत्तर प्रदेश में एक जिला पड़ता है बरेली और उस जिले में एक थाना पड़ता है इज्जत नगर और उस थाना क्षेत्र में एक गांव पड़ता है पहरापुर बसावन नगरिया। उस गांव का रहने वाला एक व्यक्ति होता है जिस व्यक्ति का नाम होता है अखिलेश कुमार। दोस्तों, जो अखिलेश कुमार होते हैं वो एक डॉक्टर होते हैं, मगर एक ऐसे डॉक्टर नहीं होते हैं कि जिसके पास डिग्री हो, वो बिना डिग्री वाले डॉक्टर होते हैं। दोस्तों, जो अखिलेश होते हैं उनकी सन 2017 में एक लड़की होती है जिस लड़की का नाम होता है सीमा। सीमा के साथ शादी होती है। दोस्तों, जो लड़की होती है वो एक जिला पड़ता है बरेली और उस जिले में एक थाना पड़ता है बिथरी चैनपुर और उस थाना क्षेत्र में एक डाकखाना पड़ता है बालेपुर अहमदपुर, उस क्षेत्र के रहने वाली होती है। दोस्तों, जो सीमा होती है, सीमा के जो पिताजी होते हैं उनके पिताजी का नाम महेंद्र सिंह होता है। दोस्तों, शादी हो जाती है और शादी होने के पश्चात जो अखिलेश होते हैं वो लगातार अपनी पत्नी जिसका नाम होता है सीमा, सीमा को दहेज के लिए प्रताड़ित करते रहते थे। दोस्तों, दहेज के लिए अपनी पत्नी को परेशान करते रहते थे और उसके प्रति वो उसकी पिटाई भी क्या करते थे। दोस्तों, इसी तरह से चलता रहता है और इस घटना से कुछ समय पहले उनका कई महिलाओं के साथ प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। दोस्तों, जो उनकी पत्नी होती है उनको पता नहीं चलता है, मगर इस घटना से कुछ समय पहले जो उनकी पत्नी होती है उनको उन महिलाओं के प्रेम प्रसंग के बारे में जो सीमा होती है, सीमा को पता चलता है। दोस्तों, जैसे ही पता चलता है तो वो अपनी पत्नी को समझाती हैं, कहते हैं कि आपका उन महिलाओं के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा है। दोस्तों, वो समझाती हैं, समझाने के पश्चात भी उनका उन महिलाओं के साथ जो प्रेम प्रसंग है वो जारी रहता है। दोस्तों, इसी तरह से आए दिन जो सीमा होती है वो उनकी जो अवैध संबंध होता है उसके बारे में विरोध करती थी। दोस्तों, उसका जो पति होता है जो एक डॉक्टर होता है वो अपनी पत्नी से परेशान हो जाता है क्योंकि वो उनके प्रेम प्रसंग के बीच में या कह सकते हैं उनके अवैध संबंध के बीच में बाधक बन रही थी। दोस्तों, वो अपनी पत्नी की हत्या करने के लिए योजना बनाता है। इस योजना के तहत वो अपना उसका एक कंपाउंडर होता है, वो इस कंपाउंडर को भी इस प्लान में शामिल कर लेता है। दोस्तों, उस कंपाउंडर का नाम होता है, उस कंपाउंडर का नाम होता है विजेंद्र।
दोस्तों, जो विजेंद्र होता है वो एक थाना पड़ता है इज्जत नगर, और उस थाना क्षेत्र में एक गांव पड़ता है सहुला, उस गांव का रहने वाला होता है। दोस्तों, जैसे ही डॉक्टर साहब अपने कंपाउंडर को बताते हैं तो वो भी उनके प्लान में फंस जाता है और इसके पश्चात वो भी उनके साथ जैसे जैसे वो बताते हैं वो प्लान में उनका पूरा साथ देता है। दोस्तों, जो अखिलेश होते हैं वो अपनी पत्नी की हत्या के लिए पूरा प्लान बनाना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, प्लानिंग के अनुसार वो पहले अपनी पत्नी की मानसिक इलाज के लिए पर्चे बनवाते हैं, जिससे कि किसी भी व्यक्ति को उन पर शक ना हो। जैसे ही उसकी हत्या हो जाएगी तो वो कोई भी व्यक्ति पूछेगा तो वो कह देंगे कि उसकी जो मानसिक स्थिति थी वो खराब चल रही थी। दोस्तों, इसी तरह से वो पर्चे बनवाते हैं और इसके पश्चात वो अपने कंपाउंडर के साथ अपनी पत्नी की हत्या करने का प्लान बनाते हैं। दोस्तों, प्लानिंग के अनुसार 29 मार्च सन 2024 को जो कंपाउंडर होता है वो कंपाउंडर को अपने साथ ले जाते हैं और रात को अपने घर में ही सुबाते हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जब खाना पीना होता है और इसके पश्चात सभी लोग सो जाते हैं। दोस्तों, जैसे ही सोते हैं, सोने के पश्चात सुबह के समय जो उनकी पत्नी होती है उस समय अंधेरा होता है, रात का समय होता है, तो उस समय उनकी जो पत्नी होती है वो अपने घर में घूम रही थी, टहल रही थी। तो इसी बीच वो दोनों मिलकर उसको पकड़ लेते हैं और पकड़ने के पश्चात जो किचन होती है उसमें ले जाते हैं। ले जाने के पश्चात वो उसको देकर मार देते हैं और इसके पश्चात वो उसके पीछे से एक चाकू और एक ईमानदस्ता होता है उससे उस पर हमला कर देते हैं और इसके पश्चात उसके शरीर से, उसके जो शरीर होता है शरीर से खून बहना शुरू हो जाता है, या कह सकते हैं कि हम वो बेहोश हो जाती है। दोस्तों, जैसे ही वो बेहोश होती है और उसके शरीर से खून बहना शुरू हो जाता है और इसके पश्चात जो उनका कंपाउंडर होता है जिसका नाम होता है विजेंद्र, वो उनके पीछे से एक रोड से वार करता है, कई बार लगातार वार करता है, जिससे उनकी हत्या हो जाती है। इसके पश्चात वो दोनों मिलकर अब आगे की जो प्लानिंग होती है उसको बनाने लगते हैं। दोस्तों, प्लानिंग के अनुसार वो सबसे पहले अपने कपड़े चेंज करते हैं और इसके पश्चात वो अपने कपड़ों को एक गांव पड़ता है कलापुर, और उस गांव के एक नहर होती है, उस नहर में फेंक देते हैं। फेंकने के पश्चात वो अपने घर आ जाते हैं और इसके पश्चात जो घर में खून के निशान होते हैं वो उनको साफ करते हैं और इसके पश्चात वो इसके बारे में अपने जो परिवार, परिवार के लोग होते हैं उनको बताते हैं और कहते हैं कि इस तरह से जो सीमा है वो नीचे गिर गई। इसके पश्चात वो उनसे बेहोश होने की बात कहते हैं और अपनी जो उनकी पत्नी होती है जिसका नाम होता है सीमा, सीमा को लेकर वो एक हॉस्पिटल में जाते हैं। जैसे ही हॉस्पिटल में लेकर जाते हैं जो डॉक्टर होते हैं वो उसको मृत घोषित कर देते हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जो अखिलेश होते हैं वो अपने कंपाउंडर को घर भेजते हैं, कहते हैं कि जो घर पर जो ईमानदस्ता है और जो अन्य चीज़ हैं आप उनको अलग कर देना। और इसके पश्चात दोस्तों जो उनका कंपाउंडर होता है वो घर के लिए रवाना हो जाता है। घर पे जाने के पश्चात जो कुछ वहाँ पर खून के धब्बे होते हैं वो उनको साफ करता है और इसके पश्चात जैसे ही वो गांव के लोग होते हैं उनकी आवाज़ सुनता है वो घबरा जाता है और घबराने के पश्चात वो ईमानदस्ता और जो चाकू होता है उनको लेकर वहाँ से भाग जाता है।
दोस्तों, इसके पश्चात जो सीमा होती है, सीमा का जो शव होता है उसको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है और इसके पश्चात जो सीमा होती है उसका अंतिम संस्कार कर दिया जाता है। दोस्तों, जो सीमा के जो पिताजी होते हैं, जो उसके परिवार वाले होते हैं, जो उसके मायके वाले होते हैं, वो भी वहाँ पर आते हैं। आने के पश्चात वो उनसे पूछताछ करते हैं तो वह बताता है कि जो सीमा है वो किचन में किसी तरह से नीचे गिर गई, जिस कारण वह उसकी जो हालात थी वो गंभीर हो गई। लेकिन जब हम हॉस्पिटल पहुँचे तो डॉक्टर ने उसको मृत घोषित कर दिया। दोस्तों, जो उसके परिवार वाले होते हैं उनका रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। इसके पश्चात जो लड़की के पिताजी होते हैं, जिसका नाम होता है महेंद्र सिंह, वो 6 अप्रैल सन 2024 को जो एक थाना पड़ता है इज्जत नगर, उस थाना क्षेत्र में वो शिकायत करते हैं और उस शिकायत में वो लिखवाते हैं कि जो अखिलेश है, अखिलेश ने दहेज के प्रति मेरी जो लड़की है उसकी हत्या की है। दोस्तों, जो पुलिस होती है वो रिपोर्ट दर्ज कर लेती है और रिपोर्ट दर्ज करने के पश्चात जो पुलिस होती है वो जांच करना शुरू कर देती है। दोस्तों, जो पुलिस होती है वो उनके घर पर जाती है तो पुलिस को वहाँ पर कुछ जो खून होते हैं, खून की बूंदें दिखाई देती हैं। दोस्तों, जैसे ही पुलिस को खून की बूंदें दिखाई देती हैं तो पुलिस को जो अखिलेश होता है उस पर शक हो जाता है। दोस्तों, पुलिस शक के आधार पर जो अखिलेश होता है उसको गिरफ्तार कर लेती है और गिरफ्तार करने के पश्चात उससे पूछताछ करती है। दोस्तों, जो अखिलेश होता है वो पहले इधर उधर की बातें करता है और पुलिस इसके पश्चात उसका जो फ़ोन होता है उसकी कॉल डिटेल चेक करती है। दोस्तों, उसमें पता चलता है कि उसका कई महिलाओं के साथ अवैध संबंध या कह सकते हैं प्रेम प्रसंग चल रहा था। दोस्तों, पुलिस उससे पूछताछ करती है तो वो इधर उधर की बातें करता है और जब पुलिस उससे सख्ती से पूछताछ करती है तो वो इस जुर्म को कबूल कर लेता है और कहता है कि जो मेरी पत्नी थी जिसका नाम है सीमा, वो हमारे प्रेम प्रसंग के बीच में या कह सकते हैं कि मेरा कई महिलाओं के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था, वो हमारे प्रेम प्रसंग के बीच में बाधक बन रही थी, वो बार बार उसका विरोध कर रही थी। इस कारणवश मैंने, मैं और मेरा जो कंपाउंडर है, हम दोनों ने मिलकर उसकी हत्या कर दी। प्रभारी निरीक्षक जयशंकर जी ने बताया है कि पुलिस ने 8 अप्रैल सन 2024 को इस केस का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने जो लड़की होती है उसके जो पति होते हैं जिसका नाम होता है अखिलेश, अखिलेश को गिरफ्तार कर लिया है और उसे जेल भेज दिया है। फिलहाल में जो दूसरा आरोपी होता है, जो अखिलेश डॉक्टर साहब होते हैं, उनका जो कंपाउंडर होता है वो फिलहाल में फरार चल रहा है। जल्दी उसको भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा और उसे भी जेल भेज दिया जाएगा। दोस्तों, जो पुलिस है, पुलिस ने इस हत्याकांड में जो उपयोग किए गए जो दो मोबाइल फ़ोन और एक लोहे की रॉड व नहर में जो कपड़े फेंके गए थे उनको भी बरामद कर लिया है। दोस्तों, इन दोनों के साथ सख्त सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, आज की इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं है, सिर्फ आपको जागरूक करना है कि आज हमारे समाज में जो लोग हैं वो किस तरह का काम कर रहे हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि पति और पत्नी का रिश्ता काफ़ी पवित्र माना जाता है, क्योंकि जब शादी के फेरे फिरते हैं तो पति पत्नी आपस में सात जन्म तक साथ निभाने का वादा करते हैं। न, मगर आज के इस कहानी में एक पति ने अपनी ही पत्नी की हत्या कर दी, वो भी प्रेम प्रसंग के चलते।
दोस्तों, इस पति को क्या सजा होनी चाहिए आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। दोस्तों, हमारा हर कहानी को सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं रहता है, सिर्फ आपको जागरूक करना रहता है कि आप भी इस तरह का कोई कदम ना उठाएं। दोस्तों, आज की जो कहानी है, मैंने इस कहानी को पढ़कर तैयार किया है अपना भारत, दैनिक जागरण न्यूज़ और ईटीवी भारत न्यूज़ और new track news, Amar Ujala news और अमृत विचार न्यूज़, अमृत विचार न्यूज़, इन सभी न्यूज़ से पढ़कर इस कहानी को तैयार किया है। दोस्तों, इन सभी से मिलकर इस कहानी को तैयार किया है। दोस्तों, जिनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आप सभी लोग मस्त रहें, स्वस्थ रहें। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट कहानी के साथ। धन्यवाद।